नमस्कार छात्रों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम देखेंगे लैमार्कवाद और डार्विनवाद में अंतर। सबसे पहले आप क्या करेंगे, दो कॉलम बनाएंगे। फर्स्ट कॉलम में आप लिखेंगे लैमार्कवाद और सेकंड कॉलम में आप लिखेंगे डार्विनवाद। लैमार्कवाद में आपको एक नंबर डालकर लिखना है, लैमार्कवाद ने उपार्जित लक्षणों की वंशगति के आधार पर अपना सिद्धांत दिया है। और डार्विनवाद में आपको एक नंबर डालकर लिखना है, डार्विनवाद ने प्राकृतिक चयन पर आधारित जैव विकास की बात की है। लैमार्कवाद में आपको दो नंबर डालकर लिखना है, लैमार्क ने अपने सिद्धांत को जिराफ की लंबी गर्दन के उदाहरण से समझाया है। डार्विन ने योग्यतम की उत्तरजीविता के आधार पर अपना सिद्धांत दिया। तीन नंबर डालकर आपको लिखना है, लैमार्क का बात प्राणियों पर आधारित है। डार्विन में आपको तीन नंबर डालकर लिखना है, डार्विन का बात प्राकृतिक प्रकृति पर आधारित है। डार्विन का बात प्रकृति पर आधारित है। लैमार्कवाद में आपको चार नंबर डालकर लिखना है, लैमार्क ने अंगों के उपयोग और अनुपयोग की बात की है। डार्विन ने अपने सिद्धांत में जीवों की वंशगति की बात की है। चलिए, तो हमारा लैमार्कवाद और डार्विनवाद में अंतर कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें। Thank you.